Hello everyone, Brain bloomer पर आप सभी का स्वागत। आज के वीडियो में जो स्टोरी हम जानने वाले हैं वो Ncert की Class 10 के लिए प्रिस्क्राइब्ड बुक से ली गई है, जिसका टाइटल है The Necklace. ये एक ऐसी महिला के बारे में है जिसके सपने और महत्वाकांक्षाएं उसके जीवन को एक अलग ही दिशा में ले जाती हैं, जिसकी उसने सपने में भी कल्पना नहीं की होती है। ये कहानी है Matilda की, जो काफ़ी सुंदर थी। उसका जन्म एक क्लर्क परिवार में हुआ था, जिसे वो अपना दुर्भाग्य समझती थी। उसके परिवार के पास ना तो देने के लिए दहेज था, ना ही उसे अपने जीवन से कोई उम्मीद थी। वो प्रसिद्ध होना चाहती थी, अमीर होना चाहती थी। उसकी शादी जिससे हुई Mr loisel, वो भी एक क्लर्क थे। लेकिन शादी से Matilda बिल्कुल भी खुश नहीं थी, क्योंकि उसे चाहिए थे हीरे जवाहरात, पैसे, शान शौकत। वो हमेशा इन्हीं चीज़ों के बारे में सोचती रहती और दुखी होती रहती। एक शाम उसका पति घर लौटा। आज वो काफ़ी खुश था, क्योंकि उसे और उसके परिवार को मंत्री के निवास स्थान पर पार्टी में जाने का निमंत्रण मिला था। इतनी अच्छी खबर पर भी Matilda उदास हो गई। कारण ये था कि ऐसे बड़े लोगों की पार्टी में जाने के लिए उसके पास अच्छे कपड़े नहीं थे। वो रोने लगी, जिससे उसके पति को भी काफ़ी दुख हुआ। उसने Matilda से कहा कि वो जाकर नई पोशाक खरीद लाए। Mr loisel ने गन खरीदने के लिए 400 फ्रैंक बचाए थे, वही पैसे उसने Matilda को दे दिए। Matilda एक बेहद खूबसूरत ड्रेस अपने लिए खरीद लाई, लेकिन उसकी उदासी अब भी दूर नहीं हुई। अब कारण ये था कि इतनी अच्छी पोशाक के साथ पहनने के लिए उसके पास कोई हीरे जवाहरात नहीं थे। उसके पति ने कहा कि ऐसे में वो चाहे तो कुछ प्राकृतिक फूल लगा ले, लेकिन Matilda को यह सुझाव ज़रा भी पसंद नहीं आया। इस पर उसके पति ने सलाह दी कि क्यों ना वो अपनी सहेली Madam forestier से कुछ हीरे जवाहरात उधार ले आए। ये सुझाव Matilda को ठीक लगा और उसने ऐसा ही किया। आखिर पार्टी का दिन आया। Matilda सभी से कहीं अधिक सुंदर लग रही थी। सबने उसकी बहुत तारीफ़ की। आज जितनी खुशी Matilda को हुई थी उतनी तो उसे कभी भी नहीं हुई। वो जोश में भरकर खूब नाची, बल्कि खुशी से पागल सी हो गई। सुबह के लगभग चार बजे के करीब वो घर वापस लौटी। उसका पति बेचारा एक दुकान में सोता जागता रहा। ठंड होने के कारण Mr loisel ने Matilda के कंधे के चारों तरफ साधारण लपेटने वाले कपड़े डाल दिए, लेकिन Matilda नहीं चाहती थी कि उसे इन कपड़ों में कोई भी देखे, क्योंकि बाकी महिलाओं ने तो फर लपेट रखे थे। Matilda जल्दी से जल्दी घर पहुंच जाना चाहती थी। जब वे दोनों घर पहुंचे तो Matilda का मन हुआ कि एक बार और अपने इस सुंदर रूप को शीशे में जी भर कर देख ले। शीशे के सामने जाकर उसने जो ही अपने कंधे से ऊपर से ओढ़े हुए कपड़े हटाए, वो चीख पड़ी, क्योंकि उसके गले में उसका हार नहीं था। उसका हार खो चुका था। उसने तुरंत अपने पति को ये बात बताई और दोनों ने मिलकर हार को ढूंढना शुरू किया। लॉइजल बाहर देखने भागा, हर जगह ढूंढा पर कुछ ना मिला। उसे लगा कि शायद हार उस गाड़ी में गिर गया होगा जिससे वो घर आए थे, लेकिन उन्होंने तो गाड़ी का नंबर भी नोट नहीं किया था। उन्होंने जेबें देखी, कपड़ों की तहें देखी, पर हार को ना तो मिलना था ना ही मिला। अब दिक्कत ये थी कि Madam forestier से क्या कहा जाए।
Matilda ने पति से कहा कि वो कुछ भी करके एक हफ्ते में इस हार के बदले नया हार Madam forestier को दे दे। पैलेस रॉयल में एक दुकान पर उन्हें हूबहू वैसा ही हार मिल भी गया, लेकिन उसकी कीमत थी चालीस हज़ार फ्रैंक। मोल भाव के बाद भी हार की कीमत छत्तीस हज़ार फ्रैंक ही हो पाई। Matilda के पति के पास उसके पिता से मिले अठारह हज़ार फ्रैंक तो थे, लेकिन बाकी अठारह हज़ार फ्रैंक के लिए उसने अलग अलग लोगों से काफ़ी ऊंची ब्याज दर पर उधार ले लिया। अब वे हार खरीद सकते थे। आखिर Madam forestier को हार लौटा दिया गया, लेकिन Madam forestier ने ये कहकर टोक ही दिया कि उसे हार पहले ही लौटा देना चाहिए था, आखिर उसे अपने हार की ज़रूरत पड़ सकती थी। Matilda को डर था कि Madam forestier हार का डिब्बा खोलकर देखेगी और कहीं उसे ये ना पता चल जाए कि ये हार दूसरा है, लेकिन उसने डिब्बा नहीं खोला। इधर Matilda के सामने अब एक भयावह जीवन था। उन्हें उधार लिया पैसा चुकाना था, तो Matilda ने नौकरानी को हटा दिया। वे एक सस्ते से मकान में रहने लगे। पानी लाना, बर्तन धोना जैसे सारे काम Matilda खुद ही करने लगी। एक एक पैसे के लिए अब वो मोल भाव करने लगी। उसका पति भी दिन रात काम में डूबा रहता। ये सिलसिला पूरे दस सालों तक चलता रहा। इन दस सालों में अब Matilda काफ़ी बूढ़ी दिखने लगी थी। उसके बाल रूखे और बेजान हो चले थे। उसकी पोशाक उल्टी पुल्टी सी थी। जब तक उसका पति दफ्तर में होता वो खिड़की पर ही बैठी रहती और बीते दिनों को याद करती रहती। उसके मन में हमेशा एक ही बात आती कि अगर उसने हार नहीं खोया होता तो उनका जीवन आज कैसा होता। एक इतवार को वो चैम्प्स एलिसिस में सैर कर रही थी कि तभी उसने एक महिला को अपने बच्चे के साथ घूमते देखा। वो पहचान गई कि ये Madam forestier ही थी। उसकी सुंदरता में ज़रा भी फ़र्क नहीं आया था। Matilda इस बात से काफ़ी प्रभावित हुई और उसके पास गई, लेकिन Madam forestier उसे पहचान न सकी। Matilda ने अपना परिचय देते हुए उन्हें बताया कि वो सब कुछ कैसे हार गई, एक हार के पीछे किस तरह से Matilda और उसके पति के जीवन के दस साल बर्बाद हो गए। इस पर Madam forestier ने कहा कि उन्हें इतना कुछ करने की ज़रूरत थी ही नहीं, क्योंकि हार तो नकली था। डियर व्यूअर्स, इस कहानी में एक नहीं, ज़िंदगी के लिए कई सीखें हैं। आपने इससे क्या सीखा? कमेंट करके ज़रूर बताएं। Hope you like the video. Keep learning and have fun. Thanks for watching.